हेलो दोस्तों, अगर आप एक स्मार्टफोन यूज़र हैं तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि मोबाइल फ़ोन कंपनी के तरफ से प्री इंस्टॉलेड जो एप्लीकेशन दिए जाते हैं उसमें बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस होते हैं जो अपडेटेड नहीं रहते हैं और वो दोस्तों आप यूज़ करना भी पसंद नहीं करते हैं। तो दोस्तों उस एप्लीकेशन को आप कैसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं आसानी से, इसी के बारे में इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल notification है उसे प्रेस करके ऑल notification ऑन कर लें। इससे क्या होगा कि इस चैनल पर जैसे ही मैं कोई नया वीडियो पोस्ट करूंगा तो इसकी notification आपको सही समय पर पहुंच सके। दोस्तों आपके फ़ोन पर बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस मिलते हैं जो आप बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं उसे यूज़ करना वाला हूं। तो सबसे पहले तो अगर आपका वीवो का स्मार्टफोन है तो आई मैनेजर पर आप क्लिक कर सकते हैं। अगर आपका कोई और कंपनी का फ़ोन है तो सेटिंग्स पर जाकर भी आप एप्लीकेशंस मैनेजमेंट में जा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपका वीवो का स्मार्टफोन है तो आई मैनेजर पर आप एक बार क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस मिल जाएगा। अब आप नीचे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे बता रहा है सेवेंटी ऐप्स इंस्टॉलेड। यहाँ पर दोस्तों आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो वो सारे एप्लीकेशंस दोस्तों आपको यहाँ पे दिखेंगे जो इंस्टॉलेड है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इंटरफेस है। अब सी ऑल सेवेंटी ऐप्स पर हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे सारा एप्लीकेशंस दिख रहा है, आप देख सकते हैं। मान लीजिए आपको कोई एप्लीकेशन नहीं चाहिए, आप उसे यूज़ नहीं करते हैं, तो सिंपल दोस्तों आप उस एप्लीकेशन को सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ देख सकते हैं अनइंस्टॉल का ऑप्शन है, इस पर आपको टैप करना होगा। अनइंस्टॉल पर जैसे टैप करते हैं वो आपका अनइंस्टॉल हो जाएगा। अगर आप किसी भी एप्लीकेशन को यूज़ नहीं करते हैं तो आप उसे भी फाइंड कर सकते हैं। इसके लिए आप यहाँ पे ऑल ऐप पर क्लिक कीजिए और डिसेबल ऐप पर क्लिक करके उसे आप देख सकते हैं। तो ये था दोस्तों कुछ तरीका किसी भी ऐप को अनइंस्टॉल करने का जो आपके फ़ोन पर प्री इंस्टॉलेड है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, फॉलो कर सकते हैं। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, thanks for watching this video.